सम्स्कृत एपीजी पाथशालायाम भवताम सरवेशाम पे स्वागतम व्याहरामे अहमस में डाक्टर नारायना है तिरुपतिस्थ राष्ट्रिय सम्स्कृत विद्यापीठे द्वैत वेधानत विभागे सहायकप प्राध्यापका है इदानिम भारतीय दार्शनिका परंपराया है विशयवस्तु इति प्रधाल शेर्शिकाम आलंब्या नास्तिक दर्शनेशो प्रसिधस्या बाउध्ध दर्शनस्या ये प्रसिधाहा दर्शनिकाहा तथा तेशाम करतायाहा इति विशय मधिकर्थ्या किन्चित अबलव कयामाहा कस्यचित दर्शनस्या परचारस्तावत द्वेधा भवितुम अरहती एकस्तावत उपदेशम अर्गाहा अपरस्तावत ग्रंथ प्रबंधन रूपाहा तत्र बाउध्ध दर्शनस्या शुरुतं इति नाम आसीत यतोहे पूर्वं बाउध्ध दर्शनं ग्रंथे निबधं नईवा आसीत तस्यदर्शनस्या प्रसारहा केवलं उपदेशे नईवा भवतिस्मा अतहा तत्दर्शनस्या नाम आसीत शुरुतं इति बुद्धस्य उपदेशानंतरं तस्य महानिर्वाणानंतरं भौकमत्सरानंतरं अमेवा ग्रंथ रचनाप धतिही समारप्ता तदनंतर मेवा तत्र बौध्ध दर्शनस्य ग्रंथाह पाली इत्यादी आचासु बौध्ध दर्शनस्य ग्रंथाह तत्र विरचिताह आसन। आचासिकानाम अन्वेशनेना तत्र केचन एवा इदानीम समूपन अभ्यंते बौध्ध दर्शनस्य समस्कृत अन्वाद ग्रंथाह अथावा स्वतंत्र ग्रंथास्चा एचनना अनंतर कालीकाह भवंती। एवमेवा जैन दर्शनस्य कृतयाह अपी बहु प्रसिद्धास संती तत्र जैन तरक्क शास्त्रमेवा प्रत्यकतया प्रवृत्तम आसीत पूर्वस्मिन काले जैन दर्शनम तावत क्रिस्तोह पूर्वं अश्टम शतमाने शत्षतमाने वा प्रवृत्तम आसीत इती तिहासत्याह वदंती एवं जैन दर्शनस्य तथा बौध्ध दर्शनस्य ये प्रसिद्धाह दर्शनिकाह भवंती तेशाम विशये एवं तत्कृतीनाम विशये चा किंचित वयं इदानिम अबलो कयामा आदव तावत बौध्ध दर्शनस्य प्रवर्तकह भवती बुध्धह एवा तमधी कृत्य वयं किंचित पश्यामहा गौतम बुद्धाह तस्य कालह भवती कृस्त पूर्वा शड्विंशत युक्तर दीशत वर्षम प्रायह अयं कालहा इतिहा सद्येहे निरणेताहा यह महापुरुषः मानवान अहिमसायाह पाठम अपाठयत यस्चा जनानाम दुख निवारनाया बहुजन हिताया बहुजन सुखाया राज्यमपी अत्यजत सोस्ति निखिलेपी भूमंडले सुप्रसिद्धाह महत्मा बुद्धाहा सोयम महापुरुषः कपिलवस्तु नरेश अस्या शाक्यवंशी अस्या शुद्धोधन अस्या सुपुत्रह आसीत अस्या जन्मनाम आसीत सिद्धार्थ इति बल्या देवा सिद्धार्थ अस्या चित्तम विशयेशो न अरमता पुत्रस्य इताद्रिशीम विरक्ट्यम विलोक्या पिता व्याकुलस्सन तत्कृते सकलानी सुखसाधनानी समायो जयत। परं सिद्धार्थ तस्या चित्तम तेशो न मनागपि आसक्तम अभवत। अथक अदाचित आतुरं कअदाचित वृद्धं अनंतरं मृतकं तताह सन्यासिनं च विलोक्या तस्या हृदये महद्वैराक्यम अजायता अतह मानवानाम दुख निवृत्तये राजकुमारह अयम सिद्धार्थ तह रात्रव प्रियाम पत्निम नवजातं पुत्रंच विहाया गृहात प्राब्रजत। ततह सब प्रथमं पंचबिही ब्रम्हनेही सह तपह आचरत। किन्तु तेन तस्य मरह संतोशम न अवापा अनंतरं सह महताश्च्रमेन सतत अभ्यासेन तपस्ययाच बोधं अलाभता ततप्रवृति सहा बुद्ध इती प्रसिद्धाह सिद्धार्थ एवा यदा बोधं अवापा ततपा अरभ्य तस्यनाम आसीत बुद्ध इती ततपा सहा जनेभ्य हा उपादिशत किमिते जगदितं दुखमयं दुखस्य मूलं कामना आशा एवभवति कामनायाह उन्मूलनं अस्माभी करणियं एवं दुखनिवृति संभाव्या भवति इती सह उपदिदेशा महत्मा बुद्ध हा एतेशाम चतुर्णाम आर्यसत्यानाम प्रचारं सम्यक अकरोद सहा जनानाम दुखनिवारनाया तेशाम कल्यानायचा उपादिशत इमेतस्या प्रमुखाह उपदेशाहा मनसा वाचा कर्मना अहिमसायाह पालनम कुर्यात सता सत्यम वदेत कस्यापी किमपी वस्तु कदापी नचोरयेत सर्वान समदृष्ट्या पश्षेत सत्कर्म कुर्यात सर्वेशो दयाम आचरेत शरनागतान रक्षेत अधिकम संग्रहम नकुर्यात ब्रम्हचर्यम पालयेत इती इमेतस्या उपदेशा विशयाह आसन् एतेशाम पालनेन एवा सुखम शान्तिष्चा भवितुम अरहती इती बुद्धाह सर्वान उपदिदेशा भारतिय धर्म गुरुह भगवान बुद्धाह ज्ञानिशु श्रेष्टह विख्यातह आसीत अस्या उपदेश वचनानि एवा अग्रिम काले एवा सर्वेशाम दर्शनानाम अधारभुतानि आसन् इती महंतह अभिप्रयंति एवं गौतम बुद्धस्या तत्र उपदेश विशयाह प्रमुखाह अस्माविह अभगताह तत अनंतरं तत्र काले अन्ये केपी प्रसिधाह बुद्धाह नासन् बहुकालानं तरं तत्र नागार्जुनाह समागताह तस्य कालाह भवती कृस्तशका पंचाश दुत्तर एकशत सम्वत्सरं इती नागार्जुनाह दक्षिन भारत देशीयह अजीत इती इतिहा सत्याह अभिप्रयंति यद्यश्री शटकरणिका नामकस्य रध्यह परिपालन काले सहाशी दिती सम्भाव्यते यद्यपी महराष्ट्र प्रदेशे ब्राम्हनकुल प्रसूतोयं कालांतरे बौधं मतं स्विचकारा इती केचन अभिप्रयंति अयम ही स्वा जीवनस्य अंतिमं कालं यावत श्री पर्वते एव यापितवान इती प्रसिथि रस्ती तत्र तस्येव पर्वतस्य अनंतरं नागार्जुन कोंडा इती नाम प्रसिद्धं अभवत इधानिम सपर्वतह अंधप्रदेशे गुंटूरुप्रांते विध्यते इती प्रथा विध्यते यद्यपी नगार्जुन प्रणीताह बहभः ग्रंताह दृष्यंते तन्नामना बहभः ग्रंताह इधानिम प्रकाशिताह वर्त्वंते परंतू सम्षोधकानाम अयम अभिप्राया भवती निर्विवादेन वक्तव्यं चेतू मूल माध्यमिक कारिका इत्येकएव ग्रंताह नगार्जुन प्रणीताह इती तत्र सम्षोधकाह अभिप्रयंते परंतु तन्नामना प्रसित्थाह अन्येपि ग्रंथाह संति तेभवंति शुन्यता सप्तति ही विग्रह व्यावर्तनी वैदल्य प्रकरणं व्यवहार सिध्थी ही युक्ति शाष्टी कहा चतुस्तवहा रत्नावलिही प्रकित्य समुत्थ पाद हर्दय कारिका सुत्र ग्रंथाह तन्नामना प्रसित्था संति अनंतरम कृस्तशका चतुर्थ शतमाने असंगहा नाम कस्चना बवध वित्वान बवध दर्शनम प्रसारितवान तद्विषये वयंकिंचित विचारयामह नागार्जुन आर्यदेवयोह अनंतरम पूर्वम आसीत नार्गार्जुन आर्यदेवयोह अनंतरम बवध दर्शनिकेशो विशिष्टम स्थानम अस्ति असंग महाभागस्य तस्याइव भ्राता आसीत वसुबंधु हु इति इमोँ द्वावपी यद्यपी समात्रकव मातु हु नाम भवती परसन शीला इति सा ब्राम्हनी आसीत तस्याम ब्राम्हन्याम ख्रत्रियाज जातह भवती असंगाह ब्राम्हनेन जातह भवती वसुबंधु हु येतयोहो अपेक्षया अन्यहा अपिकस्चन आसीत कनीयान येतयोहो कनीयान भवती विरच्चिवत्सह इति असंगस्या वसुबंधु हुष्च बौध्ध दर्शनस्या विकासे महत्योगदानं असंगहा बाल्यादेवा प्रतिभाशाली आसीत पूर्वम अनेन वेदशास्त्राणाम अज्जयनम अकारी इद्यपि परंतु ज्ञानदाही आसीत अयम असंगहा ब्रम्हण पुरोहिताह तम् वेदशास्त्राणी उपदि दिशुखु परंतु तस्या ज्ञानदाहा नसमाप्ताह तावता अतह सहा मैत्रैय नामकम गुरुम जगामा मैत्रैय नामकहा भिक्रुहु असंगस्या प्रथान गुरुहु भवती सतं बाउद्ध दर्शनम उपदि देशा मैत्रेय उपदिष्टान अम्षान असंगह व्याचक्यों तेन सहा बौधध दर्शनस्य महान पंडितह समजने यद्यपी आदो अयम सभ्राता सरवास्तिवादा अनुयाई आसीत वसुमंदुहु अयम्च वसंगस्च द्वावपी तत्रीव स्तह सरवास्तिवादा अनुयाई नुस्तह अनंतरं महायानं अयम अनुससारा अंते अयमेव विज्ञानवाद नामकं नूतनं योगाचारमतं प्रावर्त यत। प्रसन्न श्रीलायां समुत्पन्नहा ब्रांहणीन समुत्पन्नहा अयम वसुबंदु इती पूर्वमेवमया उक्तम अस्या जन्मभूमिही पेशावर्भवत्य। ब्राम्हन पुरोहितानाम उपदेशेन अशांत ज्ञानदाहा अयम अपी बौधाचार्यम उपससारा। काश्मीरेशु प्रसित्थं बौधं मतं अयम समभ्यसत। अतहा वसुबंधुरपी पूर्वं हीनयानस्या वैभाशिक मतानुयाई आसीत। अनंतरम अयम भात्रा असंगेन प्रेरितस्सन्न महायानम प्रभिवेशा। तथ असंगेन प्रवर्तितस्या योगाचारस्या प्रतिपाद कहा अपी अयम समभवत। जीवनस्य बहुकालं यावत। अयम कौशांब्याम अयोध्याम्चा यापितवान। अयमि कुमार गुप्त सकंद गुप्त बाला दित्यानां समकालिक हा आसी इती इतिहा सत्व्यां हा वदंती अस्या केचन शिष्याहा प्रख्याताहा आसन दिंगनागाहा स्तिरमतिही व्युमुक्त सेनाहा गुणप्रभाहा इत्यादयाहा वसुबंधोहो प्रमुखाहा शिष्याहा आसन परमार्थ सप्ततिका संख्यमत निराकरनार्थमेवा अनेन विरची अन्ये अनेन विरचिताह ग्रंथाह इमे भवंती महायान संग्रहस्य व्यक्या चतुष्षतक शास्त्रम महायान शतधर्म प्रकाश मुख शास्त्रम अमित आयुस्चुत्रोपदेशाह विद्यप्ति मात्रता शास्त्रम कर्मसिध्धि प्रकरणं इतिचा एवं अनंतरं भवती असेव शिश्याह दिंगनागाः अयम नूतन तरक्कशास्त्र प्रणेता अपि आसीत तस्मिन काले अयम अपि दिंगनागाः दक्षण भारते ब्राम्हन कुले संबभूवा कांची पुर समीपस्थ सिम्ह वक्रनामक ग्रामह अस्य जन्मभूमिह आसीत पुद्गलवाद प्रभत्त हु नागदत्त स्य अयम शिश्याह आसीत केनापि कारणेना गुरुनासाकं विवदमानह अयम बौध विहारं तत्याचा अनंतरं अयम उत्तरभारतं प्रतिययों अयोज्यायाम विद्यमानं वसुबंधुं सह उपससारा तत्र त्रिपिटकं सह समप्यसत। विज्ञानबादे ज्यायशास्त्रेचा सह वेगेन पांडित्यम संपादयामासा मध्यकालीनन ज्यायशास्त। पितामह इती बिरुदा समनंकृतह आसीत अयम दिंग्नागहा अनेन इमे ग्रंथाह विरचिताह वर्तंते हेतुचक्रम आलंबन प्रकाशिका प्रमान समुच अश्या अनंतरम भवती परमार्थाह इती अश्टन अवत्युत्तर चतुश्यतमाने आयम आसीत पश्चिम भारते उज्य इन्याम सुसंस्कृत ब्राम्हन परिवारे परमार्थास्या जन्म आसीत। कुलनाथ इती तस्य अपरम नाम बाल्यादेव अयम अप्रतिम प्रतिभाशाली आसीत। बाल्येव अनेन प्रम्हन ग्रंथाह अधिकताह आसन। तथापी असंतुष्टमनाह परमार्थोयम बौध्ध ग्रंथान अधिचकामा। साहित्य कलासुच अस्य प्राविन्यम आसीत इतित्यायते। देशाद देशम भ्रमन अयम पटली पुत्रम अनंतरम समा जगामा। तत्र गुप्त वम्षियाह राजानह आसन। ते एनम बहुदा सममामानयन। चीन देशियेनापी रध्या अयम स्वीय देशम बौध मत बोधनाया आहूत अहा आसीत। सहा अनंतरम चीन देशम जगामा। परन्तु चीन देशे राजिकीय विप्लब कारणेना पुनह अयम परमार्थाह देशांतरम प्रतिययो। एवं बहुशु देशेशु अनेना बौध मत प्रचारहा कृताहा आसी। एत दनंतरम भवति धर्मकिर्थि। बहुनाम गरंथानाम रचैता भवति धर्मकिर्थि यद्यपी अनेना कृताह गरंथाह प्रायह तिब्वति भाषायाम अनुमाधिता संति एतेना विरचिताह गरंथाह एवा इधानिम बौध धर्मस्या आधारभूताह वर्तंते। क्रिस्टशक शष्टशतमाने चोडप्रांते तिरुमल्लाई नामक ग्रामे धर्मकिर्थेह जन्मा आसीदिती इति हासत्या अभिप्रयंती। अस्यपिता कोरुनंदह अथवा पोरुनंदह इत्यपिवदंती सुप्रसित्ध ब्राम्हना सह आसीद। बाल्यादेव अयम अप्रतिम अप्रतिभावान आसीद। वंश परंपरानुसारं अयम अपी आदू वेदवेदांग अध्ययनं चकारां। मिमामसा दार्षनिकस्य कुमारिलभटस्य जामाता अयम आसीद। पनाहा तत्सविधे एवा अयम अध्ययनं अपी भुकानं जावत कृतवान। तदानिम सरवत्र व्याप्रतेना बाउध दर्शनेना अयम अकृष्टह समभवत। अतहा सहा सरवता बाउध ग्रहस्तानाम इवा वेशभूषनादिकं कृत्वा गमनागमनादिकं करोतिस्मा। तेन सहा ब्राम्हन कुलात बहिश्कृतह अभूत। तदनंतरं सहा चोलदेशं परित्यज्या बाउध दर्शनम इवा प्रविवेशां। एवं बहा बहा अस्यक ग्रंथाहा तिब्वती भाषायाम अनूदितास्संति तिब्वती भाषायाम अनूदितानाम बाउध संस्कृतक ग्रंथानाम आहत्य श्ट्लोक संख्या भवती लक्षाधिका संख्या काहग भवंति। तेशु प्रायह सप्त त्रिम्षत सहस्रोत्तर एक लक्ष परिमितश्ट्लोकाह धर्मकिर्तेह एवभवन्ती इती महान अयं ग्रंथकर्ता बौध्ध दर्शने इती वक्तुं शक्यते अनंतरं भवती जैन दर्शनम जैन दर्शने यथा परिचयकाले मया उक्तम धरसेनेन आचार्यह सहा गिरिनगरस्त चंद्रगुहायां न्यवसत सहा स्वध्ञातान बौध्ध दर्शन विशिष्ट अम्षान एतयोहो कृते उपदिदेशा तद उपदेशं आधारी कृत्या अयं पुष्पदंतह बाहु बलिश्च उभावपि मिलित्वा शट्कंडागमा इत शुत्रग्रंथं रचयामासतु हूँ शट्कंडागम ग्रंथेश्मिन जीवस्थानं खुलका बंधाहा बंधास्वामित्व विचयाहा वेदनाखंडाहा वर्गनाखंडाहा महा बंधास्च उट्कंडाहा अत्र विध्यनते हैं एवं शट्खंडेशु कानिचित सुत्रानी पुष्पदुन्तेन, कानिचित सुत्रानी बाहु बलिनाच विरचितानी इती पूर्वमेम अस्माबिही अबगताम। एत दनंतरं भवती कुंदकुंदाचार्यहा इती अयम कृष्टशका चतुर्ष्टशतमाने आसीत जैन दर्षनी केशु अनितर साधारण गौरवपात्रभूताहा जिगंत व्याप्तकिर्थयहा सुप्रसित्थाहा ग्रंथकाराहा संती एते कुंदकुंदाचार्यहा एते अन्धप्प्रदेशस्या गुंतकल्प्रांते विध्यमानं कुंदा कुंदा ग्रामं अधिवसंतिस्मा इती प्रथा विध्यते प्राक्रत भाषया उपनिबधेशु एतेशाम गरंथेशु जैन दर्शनस्या सुक्ष्माति सुक्ष्मतत्वानी सुष्ठु विचार्ज्यंते प्रवचनसारह, पंचास्तिकायह, प्रवचनसारह, नियमसारश्च, इती सुप्रसिथाह, कुंद कुंद अचाज्यानाम, गरंथाह भवंते प्राकृत भाषा, गरंथानाम, एतेशाम, सम्स्कृत भाषया, व्याक्याह, व्यरचिशता, अमृत चंद्रसूरी बही येते शाम अनंतरम भवती जैन दार्शनिका हा उमास्वामी येते शाम उमास्वाती इत्यपी नामा प्रसिध्धम वर्तते येते पी तत्समकालीना हा एव भवंती कुंद कुंद आचार्ग्यानाम शिष्या हा एव भवंती येते उमास्वामी महाभागा हा तत्वार्थ ग्रुद्ध्र पिच्चाचार्ग्य इती नमांतरम अपि अस्ती एतेशाम। तत्वर्थ सुत्रे तावत दशा अज्यायासंती तत्र रिपंचाश दुत्तर तृषत सुत्रे ही निबद्धः अयम ग्रंथः विद्यते प्रतमाध्याये सम्यक्दर्षनादी रत्नत्रयम प्रमाणानी नयाह अनंतरम मतिश्रुतादी ज्ञानप्रकाराष्च तत्र प्रतिपाधितास्ति जुतिये अज्याये तावत अउपशमिकादी भावाह शरीर भेदाष्च निरूप्यनते तुरतीय चतुर॥ योहो विभिन्न लोकानां वरणना तत्र विध्यते अनंतरं पंचमा अज्छाये जीवनिरूपणं शष्टे पुन्य पापा अस्रवानां निरूपणं सप्तमे अहिमसादी निरूपणं अष्टमे बंधकारण ज्ञानावरण निर्जरादीनां दशमे मोक्षस्वरूपनिरूपणं इती एवं दशा अच्छायेशु संपूर्णं दर्शनं जैन दर्शनं अत्र येते इही प्रधिपारितं विध्यते तदनंतरं भवती मल्लबादी इती अयं कृस्तषका पंचमशतमाने आसीत जैन दर्शनिकाहा द्वादशारनाय च द्वादशारनय चक्रे विशेशत हा वैशेशिकमत अदूशनं दर्श्यते मल्लबादीनाम वैशेशिकमतं काटंदिकाहरन अम्ना व्याहारी। द्वादशारनय चक्रे यथामया उक्तम वैशेशिक दर्शनस्य विमर्शाक्रताह इती अन्येपि तत्र विचारास्संती जैनसित्धंत मूलभूत तत्वस्य स्यद्वादस्य विवेचनं अस्मिन गरंथे दृष्यते यज्यपि नईगमा रजु सुत्रादी सप्तन येशु प्रतेकस्मिन ये शतम अंतर्नयाहा तत्र आसन मंदमतीनाम दृष्यते अन्याहा इते अन्याहा इती परमकारुणिकेना मलवादिना बालानाम अपि सुकबोधाया गरंथम इमं अरचयत्य शर्च्सु द्रव्यार्थ नयाहा अपरशत्सु परियायार्थिकन येस्चा अत्र निरूप्यते सिम्हसूरी गणिभिही अस्य ग्रंथस्य व्याक्या अकारी इती ज्ञायते विधीनियमयोहा अधारिण स्याद्वाद प्रधिपादनम अत्र विशेशतह दृष्यते विधीनियमा भंग वृत्य वि पूर्वं कांची पुरे विद्यमाना येते अनंतरम करनाटेशु समाचरन इती शिरवण बढगलस्त शिला लेखे येते शाम नाम उल्लिके अयम कस्चन श्लोकहा तेनेव रद्ने कस्माईचित समर्पितम इती प्रथा विद्यते पूर्वं पाटलि पुत्र नाम नगरे भेरी मया ताडिता पस्चान मालव सिंधु ठक्कर विशये कंची पुरे वै दिशे प्रप्तोहं करहाटकं बहुभटं विद्योत्कटं संकटं विद्यार्थी विचराम्यहं नरपते शार्दूल विक्रीडितम इती चमत्कारेन श्लोकं विरच्य रद्ने अनेन समर्पितम आसीत अप्तमीमांसा युक्त्यनुशासनम इती गरंथद्वयं एव एतेशाम समुपलभ्यते एतेशाम अनंतरं भवती पुज्यपादहा इत कृष्टशका शच्छतमाने अयम आसीत पुज्यपादानां देवनंदीती नमांतरम अपि अस्ती सुप्रसिधस्या जिनेंद्र व्याकरणस्य प्रणेतारह भवंती इमे उमास्वामिनां तत्वार्थ सुत्रस्या सर्वार्थ सित्तिही इती नम्नी व्यक्या एतेईही ए व्यद्हाई व्याक्ययम नाति विस्त्रता नाति संक्षिप्ता अक्यीव रमणीया विद्धते एटेशं अनंतरम भवंती भत्ताकलंकाहा भत्ताकलंकाहा अन्त्सुप्रसिध युजय न दार्षनिकाहा भवंती प्रमानम अकलंकस्या इती जैन संप्रदाये सुप्रसिध्धा उक्तिही विध्यते उमास्वामिनाम तत्वार्थ सुत्रस्या तत्वार्थ राजवार्तिकम इती टीका एत इही अकारी एतेशाम प्रसिधाह ग्रंताह इमे भवंती तत्वार्थ राजवार्तिकम लगी यस्त्रयहा ज्याय विनिष्चयहा प्रमान संग्रहहा सिध्धी विनिष्चयहा इती अनंतरं भवती हरिभद्राचार्यहा जैन दर्शने सुविख्यातहा ग्रंताकर्ता भवती हरिभद्राचार्यहा जैन सिध्धांत अस्या परिपोषणे प्रपंचने चा अस्यक्रतयहा महत्तरं स्थानं आवहंती हरिभद्र प्रणीत शर्दर्शन समुच्यय व्यक्ष्यात्र मनिभद्रेन एवं उक्तमस्ति हरिभद्रम अधिकृत्या यदयम आचार्यहा चतुर्तश शातक प्रकर्ण उपकृता जैन धर्महा इती अनेन उक्तमस्ति अयम्ही जन्मना ब्राह्मान आसीत कालांतरे जैन धर्मं प्रविवेशा इत्यपी प्रथा अस्ति बौधाचार्यहन दिंग्नागेन प्रणीतस्या न्याय प्रवेशस्या व्यक्ष्या अनेन कृता इती अपी प्रथा विध्यते एते ही विरचिताह ग्रंथाह भवंती इमे अनेकांत जय पताका, अनेकांत वादप्रवेशाह, सर्वज्य सिध्धिही, शर्दर्शन समुच्य यहा, शास्त्रवार्ता समुच्य यहा, योगबिंदुहु, योगशतकम इत्यादयाह, एते सुप्रसिधाह ग्रंथाह भवंती एवं एकादश शतमाने नेमिचंद्र सिध्धांत देवह गुम्मट सार बुरह द्रव्य संग्रह योहो प्रनेता प्रसित्था आसीत तथा वादिराजह न्याय विनिष्चय विवरन प्रनेता अपी प्रसित्था आसीत यद्यपी अयम अकलंक आचार्य प्रनीत अस्या न्याय विनिष्चय अस्या व्यक्ष्या ग्रंतः तथापी स्याद्वादं आक्षिपतां आचार्य शंकर कुमारिल प्रशस्त पाद इश्वरकृष्णा मंदनमिश्रादी नाम विमर्शह अत्रकृतह इती ग्रंतश्य अस् संप्रदाये विशिष्टम स्थानं भवती विशेशताह बाउध्धानां निराकरणं अत्र विहितमस्ती एवं श्वेतांबर संप्रदाये सुप्रसिधाह दार्शनिकाह हेमचंद्रहा सहा द्वादशशतके आसीत हैमव्याकरणस्य प्रनेता अयम आसीत एवं पूर्वं न सप्तमशतमान परियंतम क्रिस्तशका सप्तमशतमान परियंतम अश्टमशतमान परियंतम वा बाउध्ध जैन दर्शन प्रसारह सर्वत्र भारत देशे आसी अनंतरम यदा कुमारिलभटानाम वा अनंतरम शंकराचार्यानाम वा प्रवेशह भारते आसीत तेशाम अवतारह पूर्व म पी बौध्ध लशन मासीत इदानीम पे विद्यते पूरम पे वैदिक दर्शन मासीत इदानीम पे विद्यते नामा विचाराहा तट्र तत्र मनुष्चेशु तदा तदा अभिर्भवंती यता यद दर्शनं विकासं गच्चती तदらいवा तदर्शनस्यकालहा इते अस्मापिही ब्यवख्रियते इत्युक्त्वा अहम मेरा मामे धन्यवादा हा